प्रस्तावना। मुस्लिम धर्म के प्रवर्तक HAZRATH MOHAMMAD माने जाते हैं, जिन्होंने अपनी धार्मिक सहिष्णुता एवं श्रेष्ठ चारित्रिक गुणों से इस धर्म को एक महान धर्म के रूप में प्रतिष्ठित किया था। मानवीय आधार पर इस धर्म की स्थापना करके उन्होंने आपसी सद्भाव और मैत्री का संदेश दिया था। सभी मनुष्य को ईश्वर की संतान बताते हुए उन्होंने धार्मिक दो जन्म परिचय, उनका जन्म व मृत्यु पाँच सौ इक्यात्तर छह सौ बत्तीस ईसा के बीच मानी जाती है। अरब देश के काबा नामक शहर में HAZRATH MOHAMMAD साहब का जन्म हुआ था। उनके पिता हजरत अब्दुल्लाह और माता बीबी आमना थीं। ये लोग कौरिश नाम के घरानों से थे। जब वे दो महीने के थे तो उनके पिता का देहावसान हो गया था और उनकी माता भी कुछ ही दिनों में चल बसी थीं। उनका लालन पालन दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिक ने किया। कुछ दिनों बाद उनका भी इंतकाल हो गया। अपने इंतकाल से पहले MOHAMMAD साहब की जिम्मेदारी उनके चाचा अबू तालिब को सौंप दी, जिन्होंने बद्धे ही प्रेम और चाव से उनकी देखभाल की। बचपन से ही हजरत गंभीर स्वभाव के, कम तथा मीठा बोलने वाले थे, जबकि अरब के लोग दगा फरेब, झूठ बोलने में अपना जीवन बिताते थे। उनकी सच्चाई को देखकर लोग उन्हें अल अमीन अर्थात सच्चा ईमानदार अथवा सत्यव्रती कहते थे। बचपन से उनमें संतों के समकक्ष गुण थे। उनके समय में अरब में स्त्रियों पर विभिन्न प्रकार के अत्याचार हो रहे थे। झूठ, फरेब, आतंक का बोलबाला था। लोग अंधविश्वासों में डूबे हुए थे। बद्धे होने पर MOHAMMAD साहब ने रोजगार, व्यापार करने का कार्य शुरू किया। धंधे में ईमानदारी पर उन्हें बेहद विश्वास था। उनकी मेहनत और ईमानदारी की प्रशंसा इतनी फैली कि बीबी खदीजा नामक महिला ने उनको शीराज भेजा। वे तिजारत करने के लिए बाहर गए। व्यापार में उनको काफी लाभ हुआ। फिर वे मक्का आ गए। उनकी ईमानदारी से प्रभावित होकर बीबी खदीजा ने उनके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। उनकी अवस्था 24 वर्ष थी तथा बीबी खदीजा उनसे काफी बड़ी थीं। सुंदर आदर्श विवाहित जीवन निभाते हुए उनके तीन लड़के और चार लड़कियां हुईं। HAZRATH MOHAMMAD अपने घर परिवार के लोगों तथा नौकरों के साथ भी बहुत नरमी का व्यवहार रखते थे। सादा भोजन, सादे कपड़े और अपना काम खुद करना तथा साफ सफाई रखना उनके स्वभाव में शामिल था। सांसारिक जीवन जीते हुए भी वे यह सोचा करते थे कि लोगों को बुराई के रास्ते से कैसे हटाया जाए।
कभी कभी रेगिस्तान के एकांत में घंटों बैठे इस विषय पर गहन चिंतन किया करते थे। उस समय वे खाने पीने की सुध भी भूल बैठते थे। रेगिस्तान में गाड़े हरा नामक एक खोह थी, वहां अक्सर वे ध्यान लगाते थे। एक दिन गाहे हरा में ध्यानमग्न अवस्था में खुदा के एक फरिश्ते ने दिव्य रूप धारण करके उनके समक्ष कहा, ले पर अपने पालन करने वाले खुदा के नाम से। तब फरिश्ते ने उन्हें सीने से लगाया तो उन्होंने फरिश्ते द्वारा कही गई सभी आयतें सही सही दोहरा दीं। तू ही खुदा का पैगंबर है, जा खुदा की एकता की बातें बता। इस तरह अनपढ़ पैगंबर HAZRAth MOHAMMAD ने अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते जबरील के द्वारा दिए गए संदेश को सातवें स्वर्ग से लाकर वर्तमान रूप में लोगों को सुनाया। MOHAMMAD साहब ने जो संदेश लोगों को सुनाया उसका उन्हें काफी विरोध सहना पड़ा। अल्लाह से धर्म के प्रचार का आदेश मिला था। मक्का में उन्होंने यह संदेश जनता में दिया। इस संदेश को सुनकर जनता ने तो उन्हें अपना पैगंबर मान लिया, किंतु कुरैशी के लोग ईर्ष्या करने लगे। विरोध इतना बढ़ा कि MOHAMMAD साहब को मदीने की ओर प्रस्थान करना पड़ा। मक्का से मदीना तक की यात्रा की यह घटना 20 जून 822 ई को हुई। उनके दो पुत्र और चार पुत्रियां विरोधियों से संघर्ष में मारे गए। उस रेगिस्तान की भरी गर्मी में अंतिम लड़ाई में उनका एक बेटा और एक बेटी फातिमा ही बच पाईं। भूखे प्यासे बच्चों के लिए बार बार पानी मांगने पर भी लोगों ने उन्हें पानी नहीं दिया। बेटी फातिमा वहां शहीद हो गई। अपने बेटे की कुर्बानी के समय उन्होंने कहा, ऐ मेरे बच्चे, मैं ख्वाब देख रहा हूं और तुम्हें ज़िबह कर रहा हूं, तुम्हारी क्या राय है? अल्लाह ने चाहा तो मुझे सब्र करने वालों में ही पाइएगा। बाप ने बेटे को माथे के बल लिटाया। यह परीक्षा खुदा ने पैगंबर Mohammad की ली थी। इब्राहिम ने अपने बच्चों को ज़िबह करने के लिए छुरी चलाई थी, किंतु कुछ ऐसा हुआ कि वहां एक बकरा था जो उनके बेटे की जगह खद्दा था। आकाशवाणी हुई कि तुम मेरी परीक्षा में सफल हुए। इस तरह इस्लाम धर्म का प्रचार करते हुए उन्हें बहुत से अत्याचार भी झेलने पड़े। जैसे जैसे मुसलमानों की जमात बढ़ती गई, वैसे वैसे उनके खिलाफ जुल्म बढ़ता गया। लोगों ने उनके रास्ते में कांटे बिछाए, बुरी बुरी गालियां दीं, सिर पर कूधा करकट फेंक दिया। नमाज पढ़ते समय उनकी गर्दन पर पाखाना तक रख दिया जाता था।
अरब की जलती रेत पर लिटाकर सीने पर भारी तपे चट्टान तब तक उनके अनुयायियों पर भी लादे जाते जब तक वे मर नहीं जाते। कई आदमियों के टुकड़े टुकड़े कर डाले। जुल्म सहकर भी उनके साथी नए धर्म पर दृढ़ता से डटे रहे। हज के समय जब वे इस्लाम का उपदेश सुनाकर मक्का जा रहे थे तो दुश्मन उनको मारने की फिराक में थे। वहां से बावन वर्ष की अवस्था में जब वे मदीना पहुंचे तो मक्के में रहने वाले उनके विरोधियों ने मदीने पर हमला कर दिया। सुलह की कोशिश के बाद भी लड़ाई छिद्धी और घमासान युद्ध हुआ। करबले के मैदान में उनके नवासे ने शहादत पाई। करबला की जंग में अपने बजहत्तर साथियों के साथ लड़ते हुए उन्होंने जालिमों से समझौता नहीं किया। छह माह का मासूम असगर, हजरत अब्बास, कासिम आदि न जाने कितने जानिशां इस्लाम के लिए कुर्बान हुए। इस तरह अल्लाह के घर काबा का निर्माण हुआ। एक लाख चौबीस हजार मुसलमानों के साथ हज गए। काबा के लोगों ने भी हार मानकर इस्लाम कबूल कर लिया। इस तरह अरब में मुसलमान धर्म की ज्योति जगमगा उठी। तिरसठ वर्ष की उम्र में मक्के का आखिरी हज करते हुए वे सख्त बीमार हो गए, किंतु नमाज अदा करनी नहीं छोड़ी। मरते समय एक आदमी के तीन दिरहम पैसे चुकाना नहीं भूले। तीन, कुरान के धार्मिक सिद्धांत। इस्लाम धर्म की मुख्य किताब कुरान पाक है। यह आज से चौदह सौ वर्ष पहले लिखी गई थी। इसमें इस्लाम धर्म के सिद्धांतों का व्यावहारिक रूप पता चलता है। अरबी, फारसी, उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच आदि भाषाओं में इसका अनुवाद किया गया है। कुरान में HAZRAT MOHAMMAD साहब की आयतें लिखी गई हैं। यह पुस्तक पैगंबर साहब तथा उनके चेलों के द्वारा तेईस वर्षों में खुदा की सुनी हुई आकाशवाणी के आधार पर कुरान में उतारी गई। यह पुस्तक इस्लाम की बुनियाद है। इस धर्म के मुख्य सिद्धांतों में ईश्वर की एकता, भाईचारा रखना, स्त्रियों और गुलामों की मदद करना, दिन में पांच बार मक्के की ओर मुंह करके नमाज पढ़ना, शुक्रवार के दिन सामूहिक रूप से नम नमाज में भाग लेना, अपनी आमदनी का ढाई प्रतिशत हिस्सा दान देना, जीवन में एक बार हज जाना प्रमुख रूप से है। मुस्लिम धर्म के सिद्धांतों में खुदा को एक मानते हुए सभी पैगंबरों को एक मानना, HAZRAT MOHAMMAD को आखिरी पैगंबर मानना प्रमुख है। इस्लाम धर्म का सार है खुदा या ईश्वर की मर्जी पर अपने आप को समर्पित कर देना। चार, HAZRAT MOHAMMAD साहब के चमत्कार। MOHAMMAD साहब ने अपने जीवन में बहुत से चमत्कार किए जिसमें उन्होंने बुराई को अच्छाई में परिणत कर दिया था। इस प्रकार उन्होंने एक दुष्ट महिला का हृदय परिवर्तन किया। जब HAZRAT MOHAMMAD साहब उसके घर के पास से होकर नित्य गुजरते थे, तब वह महिला उनके सिर पर कुड्ढा करकट फेंक देती थी। एक बार जब वे वहां से गुजरे तो उनके सिर पर कुड्ढा करकट नहीं गिरा।
ऐसे में हजरत साहब यह सोचने लगे कि आखिर बात क्या है। उन्हें बुढ़िया की बीमारी के बारे में पता चला तो वे उसकी खैर खबर पता करने उसके घर गए। मोहम्मद साहब का इतना अच्छा बर्ताव देखकर बुढ़िया इस कदर लज्जित हुई कि उसने मुसलमान धर्म ग्रहण कर लिया। उसका नाम अजमत था। इस तरह बदर के युद्ध में अनेक कुरैश युवक मोहम्मद का सिर काटकर लाने का संकल्प कर चुके थे। दासुर नामक एक कुरैशी जब पेड्डे के नीचे सोए हुए HAZRAT MOHAMMAD पर चुपके से हमला करने के प्रयास में था, तब अचानक हजरत के मुख से अल्लाह का ऐसा स्वर निकला कि दासुर उनके पैरों पर गिर पद्धा और उनका शिष्य बन गया। एक उद्दंड व्यक्ति उनके घर इस आशय से आया था कि वह हजरत को पूरी तरह से परेशान करके छोड़ देगा, इसलिए उसने इतना खाना खाया कि हजरत तो क्या, घर के किसी भी सदस्य के लिए खाना नहीं बचा। सभी भूखे पेट ही सो गए थे। इधर अधिक खाना खा लेने की वजह से उस व्यक्ति को इतनी अधिक बदहजमी हुई कि उसने सोते सोते ही बिस्तर खराब कर दिया। उसके बाद वह उस स्थान से भाग खड़ीद रहा हुआ। सुबह जब हजरत साहब उसके कमरे में गए तो उन्हें वह व्यक्ति नदारद मिला। कमरे की ऐसी बुरी दशा देखकर वे कमरे की सफाई में लग गए। वह युवक अपनी तलवार लेने जब वापस आया तो हजरत साहब को अपनी गंदगी साफ करते पाया। उनके चेहरे पर जरा सी शी शिकन तक नहीं थी। वह उद्दंड युवक शर्मिंदा होकर उनके चरणों पर गिर पड़ा और अपने किए की माफी मांगी। फाइव। उपसंहार। इस्लाम धर्म विश्व के कोने कोने में फैला हुआ है। इस धर्म के अनुयायी हमारे देश में भी काफी संख्या में हैं। मुसलमानों में राजपूत तथा पंजाब और राजस्थान की कुछ जातियां भी हैं, जो इस बात का प्रतीक हैं कि इस धर्म के कुछ शासकों ने सामूहिक रूप से बलपूर्वक धर्म परिवर्तन करवाया था। हिंदू और इस्लाम हमारी भारतीय संस्कृति में इस तरह रच बस गए हैं कि दोनों के कुछ रीति रिवाजों की छाप एक दूसरे पर पड़ी हुई है। शिया और सुन्नी दो समुदायों में बंटे हुए इस धर्म में कुछ रूढ़िवादी मुसलमान हैं तो कुछ उदरवादी। यह धर्म शिक्षा संस्कृति के क्षेत्र में भी अपनी उन्नति की बाट जोह रहा है।